वसुधा और भानु के दो बेटे होते हैं। घर में बड़ा बेटा रोहन और उसकी बीवी सिया होती है। वही उनका छोटा बेटा आर्यन की शादी श्वेता नाम की एक लड़की से हुई होती है। एक दिन की बात है, पापा हमारे सेल्स दिन ब दिन डाउन होते जा रहे हैं। पहले जितने डेकोरेशंस के ऑर्डर नहीं आते हैं, अब ऑर्डर आने बहुत कम हो गया है। हाँ पापा, हमने नए आइडियाज भी आजमाए लेकिन कुछ फर्क नहीं पड़ा। हाँ बच्चों, कुछ तो करना होगा। भानु डेकोरेटर्स का नाम नीचे नहीं गिरना चाहिए। तभी उनकी छोटी बहू श्वेता बोलती है, अरे पापा जी, आप अपने बिजनेस की ऑनलाइन मार्केटिंग क्यों नहीं करते? क्या? हाँ पापा जी, आजकल ऑनलाइन का ही तो जमाना है। आज के टाइम में हर किसी के पास स्मार्टफोन है। यहाँ तक कि एक टपरी वाले से लेकर वॉचमैन तक हर कोई अच्छा सा अच्छा मोबाइल इस्तेमाल करता है। ऑनलाइन मार्केटिंग के जरिए आप हमारे बिजनेस को और भी ज्यादा लोगों तक पहुंचा सकते हो। सोशल मीडिया और यूट्यूब से बहुत लोगों को हमारे बिजनेस के बारे में पता चलेगा और फिर वो अपनी शादी और बर्थडे के इवेंट के लिए आपसे बुकिंग कराएंगे और फिर। बस छोटी बहू, तुम्हें हमारे बीच में बोलने की इजाजत किसने दी? कारोबार को संभालने के लिए हम बैठे हैं यहाँ पर, तुम अपनी घर गृहस्थी पर ध्यान दो। श्वेता, हमारे घर में औरतें बात नहीं करती, मर्द की जगह मत लो। औरत का काम ही होता है घर गृहस्थी संभालना और आदमी का काम होता है घर में पैसे लाना। तो तुम अपने काम से काम रखो, समझी? लेकिन जेठ जी, पापा जी, मैं तो आप दोनों को बस राय दे रही थी। कब तक ये ऑफिस से प्रमोशन करते रहोगे? अगर आप लोग ऑनलाइन साइट बनाओगे तो ज्यादा लोग जुड़ पाएंगे। किसी ने तुम्हारी राय नहीं मांगी। वसुधा, नई नवेली छोटी बहू को इस घर के कायदे कानून समझा दो। हमारे घर में बहू की जगह क्या है ये शायद इसे नहीं पता। जी जी, मैं समझा दूंगी इसे, आप चिंता मत कीजिए। उनके घर में बहुओं की कोई इज्जत नहीं होती। आदमी और औरत दोनों में काफी भेदभाव होता है। एक दिन जब पड़ोसन ललिता घर पर आती है तभी रोहन दरवाजा खोलता है और वह ललिता को देखकर बोलता है, अरे ललिता भाभी, तुम यहाँ पर आओ ना, बैठो। कैसे आना हुआ और कैसा चल रहा है सब? बस सब बढ़िया रोहन भाई साहब, आप बताइए। सब एकदम बढ़िया। वैसे आप काफी सुंदर हो गई हो पहले से, मानना पड़ेगा। आखिर राज क्या है आपकी खूबसूरती का?
<laughs> ऐसा कुछ भी नहीं है भाई साहब। अरे ललिता, तुम यहाँ और अश्विन भाई साहब, तुम दोनों भी आने वाले थे ना? अश्विन आ ही रहा होगा, शायद रास्ते में होगा। ठीक है, आप दोनों बैठकर बातें करो, तक मैं आपके लिए नाश्ता लाती हूँ। तभी डोरबेल फिर से बजती है और सिया दरवाजा खोलती है। तब वहां पर ललिता का पति अश्विन आता है। अरे अश्विन भाई साहब, आप अभी अभी आपकी ही बातें चल रही थी, आइए ना, अंदर आइए, मैं आपके लिए नाश्ता लाती हूँ। सिया का अश्विन से यूं बात करना रोहन को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता और वो अश्विन और ललिता के जाने के बाद सिया पर बहुत गुस्सा करता है। अरे तुम उस अश्विन के साथ बात कैसे कर सकती हो? तुम नजरें झुका कर भी वहां से निकल सकती थी, लेकिन नहीं, तुम्हें तो गैर मर्दों से बात करने का मौका चाहिए बस। क्यों, सही कहा ना मैंने? नहीं रोहन जी, आप जैसा सोच रहे हो वैसा बिल्कुल भी नहीं है। मैंने तो बस उन्हें अंदर आने को कहा, ज्यादा कुछ बात भी नहीं की। उसकी भी कोई जरूरत नहीं थी। अरे तुम्हें मैंने पहले भी कहा है कि आदमी से आंख मत मिलाया करो और शुक्र मनाओ कि तुम्हें घूंघट ना ओढ़ने की आजादी है, वरना हमारे घर की औरतें तो घूंघट भी ओढ़ा करती थी। तुम्हें हद में रहना होगा सिया। तभी वहां पर सिया की देवरानी श्वेता आती है और अपने जेठ से कहती है, जेठ जी आप क्यों खामखा जीजी पर ऐसे गुस्सा हो रहे हो? अरे जीजी तो बस अश्विन भाई साहब के साथ बातें कर रही थी, वो थोड़ी आपकी तरह ललिता के साथ गुलू गुलू गप्पे मार रही थी। आप करे तो सही, लेकिन जीजी करे तो गलत, ये क्या बात हुई? ਤੁਹਾਡਾ कुत्ता टॉमी और ਸਾਡਾ कुत्ता कुत्ता। हम्म श्वेता, अपनी बदतमीजी अपने पास ही रखो और तमीज से बात करो मेरे साथ। भूलो मत, मैं तुम्हारा जेठ हूँ और जेठ ससुर समान होता है, और ये गुलू गुलू क्या होता है? देखिए जेठ जी, मैं तो बस यही कहना चाहती हूँ कि जीजी ने कुछ गलत नहीं किया है। उन्होंने तो बस अश्विन भाई साहब को अंदर आने के लिए कहा, अब वो उतना भी नहीं बोल सकती क्या? माँ, ये सब क्या चल रहा है? देखो अपनी छोटी बहू को कैसे उल्टा जवाब दे रही है मुझे। अरे घर में जब से बहुएं आई है तब से आप तो बस खाना ही ठूसती रहती हो, कभी तो अपनी बहुओं को संस्कार भी दिया करो। हाँ रोहन बेटा, मैं समझा दूंगी छोटी बहू को। छोटी बहू, शांत रहे बेटा, चल अंदर चल। लेकिन माँ जी। तू चल मेरे साथ, फिर बाद में। छोटी बहू, अपनी जबान पर लगाम लगा। तुझे इस घर के कायदे कानून को समझना होगा। इस घर में बहू की कोई इज्जत नहीं करता। क्या मतलब? अरे फिर क्या हम अपने पतियों के इशारों पर नाचते रहेंगे क्या? देखो श्वेता, तुम्हारी भलाई इसी में है कि तुम अपने पति से एक कदम पीछे रहो। सालों सालों से यही रीत चली आई है। देख बहू, हर बात का उल्टा जवाब देना जरूरी नहीं होता। अगर तुम्हारे चुप रहने से घर में सुख शांति बनी रहती है तो तुम चुप रहा करो, वही सही रहेगा। नहीं, आप दोनों ही हो जो उन्हें इतना बढ़ावा दे रही हो। आप दोनों इतने सालों से चुप हो, इसीलिए वो आप दोनों पर इतना हुक्म चलाते हैं। खैर, आप दोनों को समझाने से कोई फायदा नहीं। फिर एक दिन वसुधा को पड़ोस वाली सहेली के जन्मदिन में जाना होता है। समझ ही नहीं आ रहा कि क्या पहनूं और क्या नहीं। वो पड़ोस वाली सहेली है ना मेरी, जेनिफर, उसके जन्मदिन की पार्टी में जाना है। माँ जी, आप ये वाली साड़ी पहन लीजिए, इसमें आप सुंदर लगोगी। नहीं नहीं, ये साड़ी काफी सिंपल है और जेनिफर आंटी तो क्रिश्चियन है, तो उनकी पार्टी में तो सभी लोग मॉडर्न कपड़े पहनकर जाएंगे। आप जीन्स और पैंट तो पहनने से रही, लेकिन कुर्ता तो पहन सकती हो ना। नहीं नहीं छोटी बहू, तुम्हारी पापा जी ने मुझे वो कपड़े पहनने से मना किया है। हाँ श्वेता, बेवजह फिर से कोई बखेड़ा ना खड़ा हो जाए। कुछ नहीं होगा जीजी। देखो माँ जी, आप उन लोगों के आने से पहले ही पार्टी से लौट आना और फटाफट से चेंज कर लेना। अब तो इतना कह रही है तो पहन लेती हूँ कुर्ता। ये हुई ना बात माँ जी। फिर वसुधा कुर्ता पहनकर जेनिफर के घर जाती है और भानु के आने से पहले ही वो अपने घर वापस आकर साड़ी पहनती है। लेकिन अगली सुबह मोहल्ले के व्हाट्सएप ग्रुप में जेनिफर के जन्मदिन के फोटोज आ जाते हैं। अरे तुम्हें शर्म नहीं आती क्या वसुधा? बूढ़ा रही हो फिर भी जवानी फूट रही है तुम्हारी। इतनी निर्लज्ज कैसी हो सकती हो तुम? इस अधेड़ उम्र में कुर्ता पहनकर खुलेआम कैसे घूम सकती हो तुम? जी जी वो मैं। चुप, मुझे कोई सफाई नहीं चाहिए। हर बार की तरह झूठी कहानियां बनाओगी। अगर घर की सास ही बिगड़ी हुई है तो बहू है क्या खाक सुधारेगी? घर को अय्याशी करने का ठिकाना बना रखा है, जिसे जो मन करता है वही करता है। जितनी आजादी तुम तीनों को मिल रही है उसी बात का शुक्र मना, वरना वो आजादी भी छीन लूंगा मैं तुमसे।
माफ कीजिए जी, लेकिन पापा जी, माँ जी ने ऐसा कौन सा बड़ा गुनाह कर दिया जो आप उन्हें इतना सुना रहे हो? अरे आप तो बनियान पहनकर आंगन में बैठकर अखबार पढ़ते हो, तो आपका सब कुछ कैसे चलता है? छोटी बहू, तुम्हें कितनी बार समझाऊं मैं, अपनी हद में रहकर बात किया करो। आज के बाद अगर किसी ने भी इस घर का कोई भी नियम तोड़ा तो मैं उसे सबक सिखाऊंगा। आर्यन, अपनी जोरू को संभाल कर रख, कुछ ज्यादा ही पर निकल आए हैं इसके। हाँ पापा। श्वेता, बस बहुत हुआ तुम्हारा, अब तुम अपना मुंह बंद रखो। फिर एक दिन दोनों बहुएं शाम में सामान की खरीदारी करने मॉल चली जाती है और रात होने पर भी वो घर ही नहीं लौटती, जिस कारण वसुधा बहुत ही चिंतित और परेशान हो जाती है। फिर वो घर की चौखट पर खड़ी रहकर अपनी दोनों बहुओं की राह देखने लगती है। ये दोनों बहुएं कहाँ रह गई? घर में तो ये तीनों भी मौजूद है। इन्हें तो मैंने ये बताया है कि दोनों बहुएं कुछ देर पहले ही बाहर गई है। अगर इन्हें पता चला कि दोनों शाम के पांच बजे से बाहर गई है तो ये तो मेरी जान ही ले लेंगे। एक तो फोन भी नहीं लग रहा इन दोनों का। भगवान जी, अब आप ही मदद कीजिए। अच्छा, तो दोनों बहुएं शाम से ही मटर गश्ती करने निकल पड़ी है और तुमने हमसे झूठ कहा कि वह थोड़ी देर पहले ही बाहर गई है। वाह वसुधा जी वाह, क्या बात है। जी जी वो दोनों। अपना मुंह बंद करो वसुधा। अरे मैं तो उनमें खोट ढूंढता रहा, लेकिन सारा का सारा दोष तुम्हारा ही है। तुम्हें ही मैंने ढील दे रखी है। वो दोनों तो अपना बहु धर्म कभी निभा नहीं पाई, लेकिन तुम, तुमने भी एक सास होने का धर्म कभी नहीं निभाया। तभी वसुधा के दोनों बेटे भी वहां पर आते हैं। पापा बिल्कुल सही कह रहे हैं माँ, आपने ही हमारी बीवियों को बिगाड़ कर रखा है। अगर आप उनके साथ सख्ती से पेश आती तो वह ऐसे नहीं करती। देखा ना अब नतीजा क्या हुआ, दोनों अब तक नहीं आई। यहाँ घर में अभी तक खाना भी नहीं बनाया है। उन दोनों को तो कुछ पड़ी ही नहीं है। ऐसी बात नहीं है, वो दोनों आती ही होगी। मुझे पूरा यकीन है कि कुछ तो हुआ होगा, वरना वो दोनों ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकती। छोटी बहू तो फिर भी थोड़ी सी चुलबुली है, लेकिन वो उतनी ही जिम्मेदार भी है। अपनी मनहूस बहुओं की ज्यादा तरफदारी मत करो वसुधा। अरे एक नंबर की बेशर्म है दोनों की दोनों। यहाँ घर में हमें भूखा रखकर खुद बाहर खाना खा रही होगी। जी मैं आप लोगों के लिए फटाफट से खिचड़ी बना देती हूँ, बस मुझे थोड़ा समय दीजिए, तब तक आप ये थेपले और अचार खा लीजिए। कुछ नहीं खाना हमें अब, तुम्हारी नालायक बहुओं का ये तमाशा देखकर ही हमारा पेट भर गया।
अब तो बस बहुओं को आने दो, आज तो उन दोनों की खैर नहीं, बहुत मौके दे दिए इन्हें। आर्यन, रोहन, जाओ अपनी अपनी बीवियों का सामान बांध कर रख दो यहाँ पर। जैसे ही वो दोनों यहाँ पर आएगी वैसे ही उन्हें उल्टे पांव घर से बाहर निकाल देंगे। ठीक है पापा। हाँ पापा, आपने एकदम सही निर्णय लिया है। जिन बहुओं को अपने दायरे की, अपनी मर्यादा की कुछ भी ना पड़ी हो, उनकी इस घर में कोई जगह नहीं है। उनकी बातें सुनकर वसुधा बहुत डर जाती है। फिर आर्यन और रोहन उन दोनों का सामान पैक करके दरवाजे पर रख देते हैं। फिर थोड़ी देर बाद श्वेता और सिया घर पर आती है। अरे ये बैग्स किसके हैं? तुम दोनों के। अरे वाह पापा जी, आप एकदम से निर्दयी से दरिया दिल कैसे बन गए? हम लोग कहीं ट्रिप पर जा रहे हैं क्या? बस करो बहू, अपनी ये चपड़ चपड़ बंद करो और तुम दोनों अभी के अभी निकल जाओ यहाँ से। लेकिन क्या हुआ है पापा जी? क्या हुआ? अरे इतनी देर क्यों लग गई तुम दोनों को? कहाँ मुंह काला करने गई थी? ओ गॉड, ये आप क्या कह रहे हो पापा जी? हमारे मुंह काले हो गए हैं क्या? नहीं नहीं, मैं सुंदर से बदसूरत नहीं बनना चाहती। श्वेता, अपनी फालतू की नौटंकी बंद करो। पापा जी, वो हम जिस मॉल में सामान खरीदी करने गए थे वहां पर अचानक से लिफ्ट बंद पड़ गई और दो घंटों तक हम उसी लिफ्ट में अटके रहे। फिर आते वक्त ट्रैफिक जाम में फंसे रहे, इसीलिए लेट हो गया। और इन सब के चक्कर में हम दोनों की भी फोन की बैटरीज डेड हो गई। हमें माफ कर दीजिए, हम अभी आप सबके लिए कुछ बना देते हैं। नहीं सिया, बहुत सह लिए तुम दोनों के नाटक, अब निकलो यहाँ से। तुम दोनों बहुओं को कोई परवाह नहीं है अपने ससुराल की इज्जत की। ऐसी बात नहीं है पापा जी, जीजी बिल्कुल सही कह रही है। हम वाकई में फंस गए थे वहां पर और आते वक्त कोई डिस्को डांस नहीं कर रहे थे जो हमें इतना लेट हो जाए। रोहन जी, कभी तो हमारी बातों पर विश्वास कर लो, हमेशा हम गलत नहीं हो सकते। आप तीनों तो हमें बात बात पर सुनाते रहते हो। सिया, अब तुम मुझे उल्टा जवाब दोगी? फिर रोहन सिया पर हाथ उठाने जा रहा होता है कि तभी उसे श्वेता रोक लेती है। तुम्हारी इतनी हिम्मत श्वेता? छोटे, अपने बीवी को संभाल और इसे घर से बाहर निकाल दे। अरे आप लोग क्या मुझे घर से बाहर निकालेंगे? मैं खुद ये घर छोड़कर चली जाऊंगी। मैं भी श्वेता के साथ चली जाऊंगी, मुझे भी यहाँ पर नहीं रहना है। अरे ऐसे कैद खाने में कौन रहना चाहेगा?
अरे आप तीनों ने तो औरतों को कोई खिलौना समझ कर रखा है, जितनी चाबी भरोगे वैसे चलेंगे। औरत घर की लक्ष्मी होती है, लेकिन आप उसी लक्ष्मी के साथ ऐसा अन्याय करते हो, उसकी कोई इज्जत नहीं करते। लानत है आप पर। बिल्कुल सही कह रही है, और मैं भी तुम्हारे साथ आऊंगी। मुझे भी इस घर में नहीं रहना। सालों से बस घुट घुट कर जी रही हूँ इस घर में, पर अब और नहीं। हमेशा से ही इस घर की एक बहू ने अपने पति की सेवा की है। हमारे वजह से ही आप तीनों सुबह उठ पाते हो, ठीक से खा पाते हो, हर एक काम आराम से कर पाते हो। हमने ही इस घर को घर बनाया है और हमारे बिना आप कुछ भी नहीं हो। उन तीनों की बातें सुनकर उनके पतियों को गलती का एहसास हो जाता है। मुझे माफ कर दो वसुधा, लेकिन तुम तीनों की बातें सुनकर आज हमें सारी गलतियों का एहसास हो गया है। हमने तुम तीनों की कभी इज्जत नहीं की, लेकिन फिर भी तुम तीनों ने अपने अपने हिस्से की जिम्मेदारियां खूब निभाई। हाँ श्वेता, मुझे भी माफ कर दो, लेकिन हमें छोड़कर मत जाओ। तुम तीनों के जाने से ये घर घर नहीं रहेगा। हाँ सिया, मुझे भी माफ कर दो, लेकिन इस घर को छोड़कर मत जाओ। आज के बाद से हम आप तीनों की पूरी दिल से इज्जत करेंगे। हमें अपनी गलतियों को सुधारने का एक मौका दे दो। फिर वो तीनों उन्हें माफ कर देती है और उस दिन के बाद से वो तीनों अपनी बीवियों की इज्जत करने लगते हैं और सभी आपस में प्यार और सम्मान के साथ खुशी से रहने लगते हैं। सिम्मी अपने ससुराल के कामों को अकेली कर करके थक चुकी होती है, इसीलिए वो हर वक्त बस एक ही रोना रोती रहती है। हे भगवान, काश मेरा इन कामों में हाथ बटाने वाला कोई होता, मुझसे बातें करने वाला कोई होता। मेरी सास और मेरा पति दोनों भी बस अपने ही काम में उलझे रहते हैं। काश कोई ऐसा होता जो हर वक्त मेरे साथ रहता। अरे ओ कलमुई, ख्याली पुलाव पकाने की जगह ये देख कि गैस पर चढ़ाया हुआ पुलाव पकाया नहीं या जला दिया उसे। नहीं नहीं माँ जी, अच्छे से ही बनाया है। आप जाइए, यहाँ मेरे सिर पर खड़े मत रहिए। लाकर देती हूँ मैं थोड़ी देर में आपको। ठीक है, दही और सलाद भी लाना साथ में, और हाँ, लगे हाथ पापड़ भी तल देना। और कोई फरमाइश? नहीं नहीं, बस इतना ही। इतना कहकर उसकी सास वहां से चली जाती है। हम्म, मैं तो परेशान हो गई हूँ इन सब से। ये माँ जी तो मुझे कोई नौकरानी भी रखने नहीं देती और ना ही मेरा कोई काम में हाथ बटाती है।
इस घर में तो सबको बस ऑर्डर देना ही आता है। फिर सिम्मी परेशान होकर अपनी बचपन की सहेली से फोन पर बात करती है। तभी उसकी सहेली कहती है, ओफो सिम्मी, क्रिसमस आ रहा है, तेरी सारी टेंशन दूर हो जाएगी। लेकिन कैसे यार? वैसे ही जैसे बचपन में सांता करते थे। याद है, हम बचपन में क्रिसमस की एक रात पहले सांता क्लॉज को क्रिसमस लेटर लिखते थे और उस लेटर को क्रिसमस कार्ड में डालकर उसे पोस्ट किया करते थे और क्रिसमस की सुबह हमारी विश पूरी भी हो जाती थी। ओ हाँ, ये सही आइडिया है, मैं तो यही करूंगी। सिम्मी को बचपन से ही सांता में विश्वास होता है। फिर वो इस बार भी क्रिसमस ट्री सजाती है और सांता के लिए लेटर लिखती है जिसमें वो अपने सारे दुखड़े लिखती है। मुझे कोई हाथ बांटने वाला चाहिए, कोई ऐसा जो हर वक्त मेरे साथ रहे और कभी मेरा साथ ना छोड़े। प्लीज सांता, आपकी चहेती Simmi, merry Christmas and happy new year. फिर सिम्मी उस लेटर को पोस्ट बॉक्स में डाल देती है और अगली सुबह जब वो घर के गेट के पास जाती है तब वो वहां पर एक बड़ा बॉक्स देखती है। अरे बहू, ये क्या है? ये बड़ा सा तोहफा तेरे नाम आया है। हाँ माँ जी, लेकिन मैंने तो इतना बड़ा तोहफा मांगा ही नहीं था, बल्कि कुछ और ही मांगा था। फिर जब सिम्मी उस गिफ्ट बॉक्स को खोलती है तब उसमें से एक खूबसूरत लड़की बाहर निकलती है। सरप्राइज! मेरा नाम है जूली और मुझे सांता ने भेजा है तुम्हारे लिए सिम्मी। क्या? हाँ, तुम्हें हमेशा से ही कोई ऐसा चाहिए था ना जो तुम्हारा हाथ बटाए और हर वक्त तुम्हारे साथ रहे। तो लो, मैं आ गई Simmi. Wow, thank you so much Julie and thank you so much Santa ji. बाप रे, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा कि बहू की मांगी हुई ख्वाहिश पूरी कैसे हो गई। वही तो माँ, ये सब तो सिर्फ कहानियों में ही सुना था, लेकिन यहाँ तो सांता क्लॉज ने सच में सिम्मी की विश पूरी कर दी। वाह, मुझे तो इस चमत्कार को हजम करने में ही एक हफ्ता लग जाएगा। मेरी आंखें ये विश्वास ही नहीं कर पा रही। जूली अब सिम्मी के सारे काम करने लगती है। जूली, अब तुम्हें स्टोर रूम को क्लीन करना है, आंगन साफ करना है, वॉशिंग मशीन भी खराब पड़ा है, इसलिए हाथ से ही कपड़े धोने होंगे। और उसके बाद माँ जी का शाम का भोग प्रसाद भी बनाना है। आज सूजी का हलवा ही बना देना। और उसके बाद में माँ जी को आज चकुंदर के पराठे खाने हैं, तो वो भी बना देना। ओके सिम्मी, हो जाएगा। तुम्हारे सारे काम मैं यूं झट से फट कर दूंगी। फिर जूली सारे काम बहुत ही कम समय में कर देती है, जिससे उन तीनों को काफी हैरानी होती है। अरे सिम्मी, इसने तो सारे काम एकदम फटाफट से कर दिए, गजब के आइटम है ये तो। हाँ ना, मुझे भी वही देखकर बहुत हैरानी हो रही है। फिर थोड़ी देर बाद में सिम्मी सोचती है, आज तो क्रिसमस है, इसीलिए मैं और रोमी हम दोनों कैंडल लाइट डिनर करेंगे साथ में। मेरी ये ख्वाहिश जूली पूरी कर सकती है। फिर सिम्मी अपनी ये ख्वाहिश जूली को जाकर बताती है, जिसके बाद जूली झट से उसके लिए कैंडल लाइट डिनर का सेटअप तैयार करती है। और तो और वो अपने हाथों से उनके लिए स्पेशल क्रिसमस केक भी बनाती है। अरे वाह, क्या बात है, इसने तो बहुत ही अच्छा डेकोरेशन किया है। हाँ Julie, so beautiful, thank you Simmi. Julie, अब तुम जाओ, मैंने कहा था ना हम दोनों आज कैंडल लाइट डिनर करेंगे, तो तुम जाकर माँ जी का ख्याल रखो। लेकिन सिम्मी, माँ जी तो सो गई है दवाई खाकर, अभी तो मैं यहाँ पर ही रहूंगी। तुमने ही कहा था अपने लेटर में कि तुम्हें कोई ऐसा चाहिए जो हर पल तुम्हारे पास और तुम्हारे साथ रहे। हाँ, कहा तो था, लेकिन अभी हम दोनों टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। हाँ जूली, इसीलिए तुम चली जाओ यहाँ से। नहीं, मैं यही रहूंगी। अरे यार, अच्छा ठीक है, अब क्या ही कर सकते हैं। आओ बैठो हमारे साथ, तुम भी हमारे साथ डिनर करो। सिम्मी और रोमी जूली का यह बर्ताव पहली बार में तो नजरअंदाज कर देते हैं, लेकिन रात होने पर जब सोने का वक्त आता है तभी जूली, अभी तो रात हो चुकी है, मैं और रोमी जी अभी सो जाएंगे, तुम भी जाकर सो जाओ दूसरे कमरे में। नहीं, तुम्हारे लेटर में यह नहीं लिखा था, तुमने यही कहा था ना कि तुम्हें कोई ऐसा साथी चाहिए जो हर वक्त तुम्हारे साथ रहे। लेकिन जूली, तुम हमारे साथ नहीं सो सकती। मुझे नहीं पता, मैं तो यहीं पर हूं तुम्हारे साथ, तुम्हारे पास ही रहूंगी। ये सब क्या है सिम्मी, इसे कोई काम दे दो जिसे निपटाने में पूरी रात लग जाए, तभी ये हमें चैन से सोने देगी। लेकिन रोमी, इसे तो मैं कोई काम भी नहीं दे सकती। अरे ये तो आठ घंटों के काम आधे घंटे में ही कर देती है। एक काम करो, तुम यहीं पर खड़ी रहो और हमें सोने दो। अब क्या ही कर सकते हैं, दूसरा कोई रास्ता भी नहीं है। फिर जूली रात भर वहीं खड़ी रहती है और उन्हें घूरती रहती है। फिर रात में अचानक से रोमी की नींद खुलती है और तब वो जूली को घूरते हुए देखकर बहुत डर जाता है। मम्मी, ये हमें भूतों की तरह क्यों घूर रही है सिम्मी? अरे रोमी जी, आप इतना क्यों चिल्ला रहे हो? ये तो बस यहाँ पर खड़ी है ना, आपको थोड़ी ना कुछ कर रही है। नहीं, तुम ही रहो अपनी इस सहेली के साथ, प्राइवेसी नाम की कोई चीज ही नहीं है। मैं जा रहा हूँ सोफे पे सोने। इस भूतनी को देखकर कहीं मुझे इस भरी जवानी में हार्ट अटैक ना आ जाए। फिर रोमी हॉल में सोने के लिए चला जाता है। फिर एक दिन रोमी और सिम्मी दोनों बाहर घूमने जा रहे होते हैं। अरे रुक जाओ सिम्मी, तुम अकेली रोमी के साथ नहीं जा सकती, मैं भी तुम्हारे साथ आ रही हूँ। अरे लेकिन हम दोनों बाहर घूमने जा रहे हैं, अब बाहर तो हमें स्पेस दो। नहीं, तुमने अपने लेटर में यही लिखा था और सांता ने कहा है कि मुझे हर वक्त तुम्हारे साथ रहना है, इसीलिए मैं तुम्हारा साथ नहीं छोड़ सकती। चलो कार में चलेंगे हम, मैं भी आऊंगी तुम्हारे साथ, या फिर रोमी को यहीं पर छोड़ दो, हम दोनों साथ में चलेंगे। जूली की बातें सुनकर रोमी अपना सर पकड़ लेता है और उन्हें कार में जाना ही पड़ता है। तभी घूमते वक्त रोमी को अपना एक दोस्त मिलता है। अरे रोमी भाई, भाभी तो एकदम सुंदर है, आप दोनों तो एकदम राम मिलाई जोड़ी लग रहे हो। अबे गोचू, ये तेरी भाभी नहीं है, ये है तेरी भाभी सिम्मी। अरे फिर ये कौन है? अब तुझे क्या बताऊं भाई, जाने दे। एक दिन रोमी सिम्मी से कहता है, यार सिम्मी, पहले दिन जब जूली घर पे आई तब मुझे बहुत अच्छा लगा कि चलो तुम्हारे सारे काम भी हो गए और मेरे पैसे भी बच गए और घर में एक मुफ्त की नौकरानी भी आ गई। लेकिन अब वो बार बार हम दोनों के बीच में कबाब की हड्डी बन रही है, मेरी सौतन बनने की कोशिश कर रही है। अरे ये आप कैसी बातें कर रहे हो रोमी जी? और नहीं तो क्या यार, परेशान हो गया हूं मैं अपनी सौतन से। फिर अगले दिन जब रोमी घर आता है तब वो जूली को देखता ही नहीं। अरे माँ, कहाँ है मेरी सौतन? घर में कहीं भी नहीं दिख रही, चली गई क्या? सिम्मी, लो ठीक कर दिया मैंने तुम्हारा ये ड्रेस, अब तुम नए साल पर पहन सकती हो इसे। अरे यार, शैतान का नाम लिया और शैतान हाजिर। नहीं नहीं, सौतन हाजिर। अरे ये सांता ने भेजी हुई मेरी बेटे की सौतन तो बहुत ही खड़ूस है। अरे हमसे तो ये कुछ भी बात नहीं करती, नालायक कहीं की। बहू बस हो गया, इसे अब बाहर निकाल दे, ये सिर्फ तेरे काम सुनती है। मैंने इसे सुबह दो काम दिए थे, उनमें से इसने मेरा एक काम भी नहीं किया। फिर गुस्से में आकर जूली को घर के बाहर निकाल देती है, लेकिन जूली रात भर घर के गेट के अंदर ही खड़ी रहती है और जब सभी घर वाले उसे सुबह गेट पर देखते हैं तब वो हैरान रह जाती है। रात भर तो इतनी ठंड थी, लेकिन ये तो टस से मस नहीं हुई। सिम्मी, गुड मॉर्निंग। माँ जी, ये मेरे लिए आई है और शायद इसीलिए ये सिर्फ मेरी ही बातों का जवाब दे रही है। अगर आपको कोई भी काम हो तो आप मुझसे कहिए, मैं इसे कह दूंगी, फिर वो उसे पूरा भी कर देगी। अब क्या कर सकते हैं, हमें ऐसे ही करना होगा। हम्म, ये तो सिर्फ तेरे लिए तोहफा है, हमारे लिए तो आफत है आफत। धीरे धीरे घर में सभी जूली से परेशान होने लगते हैं, यहाँ तक कि खुद सिम्मी को भी उसके दिन रात करीब होने से प्रॉब्लम होने लगती है। सिम्मी जानू, हम दोनों तो ठीक से रोमांस भी नहीं कर पा रहे। अभी दो मिनट में सारे काम निपटा कर ये मेरी सौतन फिर से वापस आ जाएगी। अब मैं क्या करूं रोमी जी, मुझे भी कुछ समझ नहीं आ रहा। अब तुम्हें ही उसे भगाना होगा यहाँ से। जैसे तुम्हारे लेटर लिखने पर वो यहाँ पर आ सकती है, ठीक उसी तरह तुम्हें वापस सांता को लेटर लिखना होगा और सांता से कह दो कि तुम्हें अब जूली की कोई जरूरत नहीं है। अभी भी क्रिसमस वीक खत्म नहीं हुआ है, तुम ये काम आज भी कर सकती हो। हाँ रोमी जी, आपने बिल्कुल सही कहा। मैं सांता से कहूंगी कि अब मैं सारे काम खुद ही करूंगी, मुझे इस जूली की कोई जरूरत नहीं है। बस अब बहुत हो गया। फिर सिम्मी वापस एक बार सांता को लेटर लिखती है और उस लेटर को पोस्ट बॉक्स में डाल देती है। फिर अगली सुबह जब वो उठती है तब जूली वहीं पर होती है। ओह नो, लगता है देर हो गई, सांता तक मेरा लेटर पहुंचा ही नहीं होगा, इसीलिए ये अभी तक यहीं पर है। नहीं सिम्मी, अब मेरे जाने का समय आ गया है। Bye bye, merry Christmas and happy new year. इतना कहकर जूली वहां से गायब हो जाती है और इस हादसे के बाद सिम्मी को सीख मिलती है कि अपने काम हमें खुद ही करने चाहिए।